है क्या आप भी बीटीएलेड जब बीटी सा σ्टूडेंट है तो ये वीडियो आपके लिए हैं टीछिंग वाज वाओ का प्रैक्टिकल या बीडीड डीड टी टीचिंग प्रैक्टीकल होते हैं ुसमें किस प्रकार से कोशन किये जाते हैं एक्टनर के द्वारा यह जानने से पहले आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल यूएस एजुकेशन में आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आपको अपडेट इनोटिफेसन मिलता आपको मेरा वीडियो अच्छा लगी तो लाइक जरूर किजिएगा और जादा से ज्यादा शेयर किजिएगा बताईएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें इंस्टा और फेस्बूक पर फॉलो कर सकते हैं इसके पहले मैंने कुछ और वीडियो ढाले हुए है बीड ड description पर मिल जाएगा आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं काफी अच्छा प्यार मिला था उस वीडियो को काफी लोग सारहा था चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं टीचिंग वाइवास कुश्चन आंसर विट एक्सप्लेनेशन अपने पहला कुश्चन है योजना का क्या अर्थ है यह वीडियो लंबा हो सकता है तो आप इसकीप ना करें अगर आपको कुश्चन आंसर समझने है और एक्स्प्लेनेशन आपको समझने है तो वीडियो स्किप ना करके पूरे अन तक देखिए अगर वीडियो लंबा हो सकता है इसके मैं सेकेंड पार्ट भी आपको जल्द ही अपडेट कराऊंगा योजना का क्या आर्थ है किसी भी कार्ये को दाप्त करने का एक साधन योजना कहलाता है कोई बी कार्य योजना के तहट होता है तब निस्ती तुरूप से सफलता की प्रापति होते है इसको एक प्रकार सी अबी कहा जा सकता है कि पार्ट योजना पूर्व ile ढाट होती है जिसके अगर अध्यापक नवीन ज्यान लग है लेकिन जाना आपको वहीं पर हैं तो अगर आपने प्लान त्यार किया हुआ है है थो एक रास्था आपका जाता है पचीस किनोटर परता एक दूसरा रास्त आपको 15 किनोटर रास्ते Story पड़ता है तो आपने अगर प्लां करके गए है तो आप बिल्कुल आपको पता होगा क्यों होते हैं तो यहां पर कुछ बिंदू है जिसके माद्धम समय इस्पष्ट किया है कि पाठ्योजना कि जो आउसकता है हमको क्यों होते हैं कक्षा में उचित सैक्षिक वातावरन बनाने एवं प्रभावी शिक्षन के लिए निवा रहे हैं सिक्षन के कार्य को निमी तेवन संगठीत बनाती हैं पाठ्योजना के लिए पत्प्रदर्सक एक मित्र का कार्य करते हैं तो आपको यहां पे बहुं सारे जैसे पॉइंट मिले जैसे मैंने यहां पे कहा कि सिक्षन के कार्य को निमी तेवन संगठीत बनाती हैं और पाठ्योजना के माध्यम से हो सकता है हमने क्या क्या उसको ब्युवस्तित किया है इसको हम पाठशी दिन में और काफी अच्छे से हम क्या कर सकते है अ आ सकते हैं तो ये रहा हमारा पाठ योजना की आउसकता देख लेते हैं कुछ जो पाठ योजना हो उसमें क्या-क्या विसेश्ता होने चाहिए हमारा next question है तो पाठ योजना लक्ष सिक्षण विधिया प्रविधिया साहक समागरी आदी की दिश्टी से परीचीत होना चाहिए मतलब ये सभी चीज़े क्या होने चाहिए उसमें समाहित होना चाहिए पाठ योजना की भासा सरल एवं आकर्शक होना चाहिए पाठ योजना संबंदी समान एवं विसिश्ट उद्दे से लिखे गए होने चाहिए उचित एवं आउसकता के इनूप साहक समागरी के प्रयो पर पिए मितолब वोच्छ को पहले से उसको जोड़कर बता रहे हैं मतलब कोई नया चप्टर या नया हम टॉपिक के लिए हम क्या किया है हुआ हमने एक पार्ट योजना तयार किया है तो उसकी विशेष्ट यह होनी चाहिए कि हम वो बच्चा उस पार्ट को पहले से उस पार्ट के जो अंस है वो पहले से पढ़ा हुआ रहों चाहिए next question देखते है इसे में कुछ और है जैसे पार्ट योजना में स्यामपट कार या करसक धंक से होना चाहिए और पाठ योजना अध्यापक के कारे में सहायव होना चाहिए योजना के कितने इस्तर है नेक्स जो हमारा कुशन है योजना के कितने इस्तर है मतलब जो प्लान है उसके कितने लेवल है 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 ना उसके बारे में हम पूछा गया है तो सिक्षा के सेतर में योजना के चार प्रकार ली तूसरा है मंतली तीसरा वीकली और जो फूर्थ है कि एक मन्त में हम कितने यूनिट को हम कंप्लीट करें ठीक है वहां पर हम क्या टेस्ट लेना चाहिए या हम कोई एक्जाम लेना चाहते हैं तो वह सारा इसमें इंक्लूड होना चाहिए सब्ताहिक वीकली हम क्या करें कि वीक में हमको कितने यूनिट को या यूनिट के अंतर कितने चेप्टर को हमको कम्प्लीट कराने हैं चौथा जो होता है वो डेली या दैनिक लेसन प्लान या दैनिक डैनिक योजना कह सकते हैं यह होता है डेली डेली जैसे हम कोई भी 40-45 मिनट्स का हमन एकाई योजना का क्या आर्थ है जो यूनिट प्लान जो होता है यूनिट प्लान होता क्या है इसके बारे में यहां पर पूछा गया है समानी अर्थों में यूनिट प्लान वह प्लान योजना निर्मान है जिसमें पाठ्ठेक्रम संबंधी सत्र के सत्र में किये जाने वाले क कारी को अध्यापक छोटी-छोटी लेकिन सार्था की काईयों में बाड़ता है जिससे अध्यापक अपना कार्य सुगमता वा एकाग्रचीत होकर करता है या इसको दूसरे सब्द में कहें कि जिस प्रकार हम किसी एक सिर्षक या भाग पढ़ाने के लिए एक कलांस के लिए द अश्ब्रविधिया को समाहित कर एक योजना ब्टधंग से लिखा जाता है तो यकाई योजना में दhouse volumes सारे चेपटर हो सकते हैं दो से तीन चार चेपटर होते हैं अब हम क्या करते हैं कि कोई भी डेली डेली हम क्या करते हैं डेली लेसन प्लान बनाते हैं या दैनिक पाठियोजना तयार करते हैं तो दैनिक पाठियोजना तयार करते हैं उसी प्रकार से दैनिक पाठियोजना जो होता है वो डेली का रहता है, वो किसी चेप्टर, चेप्टर से हम क्या करते हैं, प्रक्रन को लेकर हम चलते हैं, और इसमें क्या होता है, कि हम पूरे यूनिट का, यूनिट में कितने चेप्टर है, तिन चेप्टर, चार चेप्टर पूरे को लेकर चलते हैं, उसमें कौन से उद्द का टेक्निक का हम प्रयोक करें इन सब चीजों का ध्यान रखा जाता है टिक आगे नेक्स्ट कोश्चन है पाठ योजना तथा इकाई योजना में अंतर तो पाठ योजना के बारे में मैंने बता दिया है पाठ योजना जो होता है वो किसी भी कारे को या अपने लच्छे की प से संबंधित विशयवस्तू होती है पार्थ यूजना किसी एक टाइटल के अधार पर बनाई जाती है तथा उसमें सीर्षक से संबंधित विशयवस्तू तथा सिक्षण के उद्देश से समलित होते हैं नेक्ष रहते हैं इसी में पार्थ यूजना अध्याय के किसी एक सीरसक का खंड को पढ़ाने के लिए एक कलांस के लिए बनाया जाते हैं जो कि दैनिक पार्थ योजना कायदाती है मैंने अभी बताया था आपको कि पार्थ योजना हम डेली के लिए बनाते हैं एक सीरसक का खंड को पढ़ाने के लिए तो एक कलांस के लिए बनाया जाता है और एक कलांस 40-45 मिनट्स को होते हैं आगे हम देखें इसी में कि इकाई योजना एक संपूर इकाई को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती है योजना इसलिए बनाई जाते हैं कि संपूर इकाई को कितने सिर्शक के अंतरगत कितने कलांस में और किस दिन पढ़ाया जाएगा किस प्रकार की सहयक समागरी क्या हो सकता होगी अध्यापक की क्या क्रिया होगी छातरों की क्या क्रिया होगी मुल्यांकन किस प्रकार से किया जाएगा आधी सभी बातों के इसमें योजनावत तरीके से लिखा जाता है पाठ योजना निर्धारी समय के कलांस के लिए अनुरूप बनाये जाते है जबकि इकाई योजना अध्याय संपूर इकाई को ध्यान में रखते हुए बनाये जाती है जो इकाई योजना जो होता है या यूनिट प्लान जो होता है वो यूनिट प्लान के अंतर के जितने भी चेप्टर आते हैं उन सब को समाहित करके बनाया जाता है जबकि जो पाठ योजना होता है या दैनिक पाठ योजना जो होता है वो किसी टाइटल के खंड को पढ़ाने के लिए क्लांस में जैसे छालीष मीनिट का जो हमारा क्लास होता है उसके लिए तो ये समझ में आ गया होगा कि पार्ट-योजना और समागरी क्या है सिक्षण सहायक समागरी दो बहर्थ महत्पूर है यह शिक्षण का एक महत्पूर्ण साधन् monthly माना पार्थ योजना में प्रयूक तो होने वाले सिक्षन समागरी जैसे हम बात कर लें चाउक डस्टर मॉडल मानचीतर स्यामपट संकेतक पॉइंटर बोल सकते हैं संकेतक स्यामपट ब्लैक बोर्ड छात्रों के अध्यान के प्रति रूची उत्पर्ण करने वग्यान को इस्था सहायक समागरी कहते हैं आप क्लास्रूम में जब टीचिंग के लिए जाते हैं तो आप बहुं सारे जो सहायक समागरी है उनका उप्योग करते हैं जैसे चौक डस्टर मैंने बता ही दिया आजकल जो ऑनलाइन सिस्टम से पढ़ाई हो रहे तो हमने मोबाइल फोन को प्रोज समागरी के प्रकार तो एीजिवल बताए गया है यहां पर आइड और घ्रिफ्य बताए गया है अगर आपको स्क्रीन शॉट लेके आपको पढ़ना है तो आप थोड़ा से या तो पॉस कर लेजेगा वीडियो रोक कर आप पढ़ेगा आगे हम बात करते हैं परमपरागत सिक्षन सायक समागरी ट्रैडिशनल टीचिंग एड और और मॉडरन टीचिंग एड क्या है तो हम ट्रैडिशनल मान सकते हैं पहले से जो प्रयोग होते आ रहा है स्यामपट ब्लैकबोर्ड रोलर लपेट स्यामपट कहा जाता है रोलर ब्लैकबोर्ड संकेतक चाक डस्टर यह हमारे क्या है यह पहले से उप्योग परमपरागत प्रजेक्टर ओ धर्ड़ेktर ओध़ चर्ट पेपर मॉडल यह मोबाइल यह सारी जू चीजह है वह क्या है छासा मागरी च्छन सहायीक समागरी के अंतरगण आता है आगे बात कर लीडिशाड़ी से आपक्या समझते हैं नेक्स्त को सोन है हमारा सिक्षन विधी मैठेड है ना टेचिंग मैठेड सिक्षण विधी वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी लच्छी की प्राप्ती संभव है उसे प्रभाव साली बनाने के लिए विशाइवस्तु की प्रकृती को ध्यान में रखना पड़ता है इसलिए अनेक विदियो का प्रतिपा या गनित अध्यापक द्वारा या विज्ञान अध्यापक द्वारा प्रदान करना विधी ज्ञान प्राप्त या प्रदान करने का एक तरीका है यहां पर लास्ट हम कह सकते हैं कि विधी जो है वो ज्ञान प्राप्त करने या ज्ञान प्रदान करने का एक तरीका मान सकते नेक्स्ट इसी में देखते हैं किसी विसाय की ज्ञान को सिक्षार्तियों तक किस प्रकार पहुंचाया जाए जिससे वे उस विसाय के निर्धारित उद्यश्यों की प्राप्ति कर सके वह पद्धती सिक्षन पद्धती कहलाती है और सिक्षा में पद्धती सब्द का निर्धारित उद्योस की प्राप्ति कर सके वही क्या क्या बात करें आपने अपने विशाय में कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन- बताना होगा तो सबसे पहला यहां पर ब्याक्ष्यान विधी लेक्चर मैथड जो है लेक्चर मैथड यहां पर बताया गया है दूसरा प्रदर्शन विधी तीसरा ब्याक्ष्यान प्रदर्शन विधी और चौता विश्चलेशन विधी तो ब्याक्ष्यान विधी क्या होता ह तो आपको ब्याख्यान देना बनता ही है लेकिन ब्याख्यान जो विधी है वो छोटे क्लास होते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं वो इतना ब्याख्यान नहीं सुन पाते हैं इतना भाशन नहीं सुन पाते हैं एक बात और यह जो ब्याख्यान विधी उसको भाशन विधी भ के अंद्रित कह सकते हैं या टीचर सेंटर कह सकते हैं या सक इसमें जो टीचर होते हैं वही ज्यादा सक्री होते हैं क्योंकि जो स्टूडेंट होते हैं उसमें मुक्स रोता मतलब वो सिर्फ क्या करने थे सुनने वाले चुप बैठ कर क्या करते हैं सुनते रहते हैं तो यह ब प्रदर्शन अंग्रेजी में जो है डेमोस्ट्रेशन कहा जाता है इसी को और हम बात करें कि इसका अर्थ जो होता है प्रदर्शन का अर्थ होता है देखना या दिखाना सो करना और प्रदर्शन के माध्यम से हम कई चीजों को हम क्या करते हैं दिखाते हैं डेमोस्ट्रेशन क्लासरूम में किसी चीज को आपको बताना है जैसे मैं Globe के बारे में बात करूं Social Science पढ़ा रहो मैं तो वहां पर Globe क्या प्रादर्शन कर रहे हूं ठीक है ब्याक्ष्णप्रदर्शन विदी या व्याक्ष्णप्रदर्शन किया सकते 222 कि समाजिक भी कह सकते हैं कि हम उसकता है कि यहां पर लैक्चर भी दे रहे है जैसे आपको एक मांचीट्र को दिखाना यह भारत का मैप ciao मैप थो भारत खलते हुई आपको क्या करना पड़ेगा वहाँ पर प्रदर्शन करते हुए आपको भ्याख्यान भी देना ऑगा तो लैक्ट्र कर मन देमोस्ट्रेशन में लेक्ट्रेस्न में Chase के बारे में आपको बता दोनों आपको करना होगा प्रदर्शन भी कर रहे हैं और यॉज्ञान वी स्ट्रिक्ट्टर न donc तो बॉडि स्ट्रक्चिर हैं तो यहां पे आपको देना पड़ेगा दिखाई और क्या और उसको प्राधर सित भी कर रहे हैं विशलेशन विधी ऐनेलीटीकल मैथट जो है गनित में प्रया प्रयोग किया जाता है और चोटे-चोटे तुकड़े होते एक सांसामाहित करके उसको क्या किया जाता है प्रयोग मिलाया जाता है संसलेशित किया जाता है तो वह संसलेशन विधी कहला जाता है प्राया जो यहां पे ब्याख्यान जो हो गया ब्याख्यान सप्रदर्शन विधी संसलेशन विश्लेशन विधी तो यह क् में यूज होता है ज्यादा अगमनिंद अगमनिद वह होता है जिसमें क्оловién विक आप Orchestra करने है पढहा रहे हैं किसी आपको क्या करने हैं तो विशे-वस्तुब एसको display करना explain करना है तो वहां पर आप क्या करते हैं उधारन का पहले आप प्रयोग करेंगे उधारन पहले बताएंगे उसके बाद उसके जो नियम सुत्र परीभाशा है उस तरफ आगे बढ़ते हैं तो यह क्या कर रहा है विशिस्ट से समान्य की और आगे बढ़ रहा है तो यह इ घारन के और चलते हैं तो यह निगमन विधी है ठीक है तो यह समान निसे विसीष्ट के और बढ़ते हैं हुरिस्टिक मैथड हुरिस्टिक या खोज विधी भी कहा जाता है इसी को को खोज वी अडिवेशन वी दिए और इस तीज जो मेथ़ड है उसका जो प्रतिपादन किया था और यह हुरिस्टिक मेफ़ेद्ध जो है आपको साइनस के सबजेक्ट में और आपके जो सोशल साइंस के सब्जक्त में बहुत घ्यादा उपयोग हता है प्रियोग साला में लैबोरे été मैथड़ तो रिध्यानवी से प्रियोजना वीद है प्रोजेक्ट इसके исके बाद समज्या समधान विदी समस्या सब्च्जक्ट में भी इना सर्व हजाता है को दिखाकर इस पर करने के लिए करने के लिए कहा जाता है तो यह मैंने यहां पे 13 लगबर 13 मैंने क्या विदियों बताए हैं तो इस विदियों को आप अच्छे से क्या कर लिजेगा तयार कर लेजेगा आप कॊन कॊन से विधी का ज्मान रखने तो मैंने 13 विधी का भी बता दिया तो इस 13 विधी के उप्यूक्ती घणाजी ज्यान विशह के लिए उप्यूक्त विदी को और प्रयोक की उप्यूक्त्विदी नैचर कम देमोस्ट्रेशन मेताड और बने जाती प्रसों सन से व्या क्यां सब्रदर्वशन विधी प्रोजेक्ट मैथट भी आपके समाजिक विज्ञान विसाय में उपयोगी है विचार वीमर्स डिसकसन मैथट अधिविन्यास असाइन्मेंट मैथट और हियुरिस्टिक विधी इस प्रविधी सेञे आप क्या समझता है टैक्निक जो होता है जिस विधी से हम क्या कारे करते हैं जिस वीधी से हम अध्यान अध्यापन का कार्य करते हैं है तो वह पूरण रूप से क्या करता है स्टाrting से लाज तक चलता है और जो प्रवीदी होता है अगर सराल सब्दों पाड को दीसा प्रदान करने के लिए क्या करते हैं प्रविधी का हम यूज करते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि सिक्षन प्रक्रिया में विभिन तत्यों और पदों को इसपष्ट करने हैं तो सिक्षन विशिष्ट प्रयुदियों का प्रयोग सिक्षन में करता है जिसके प अधिक प्रभावसाली बन जाता है और काफी एजी वे में हम क्या कर सकते हैं कौन-कौन से ग्यान रखते हैं तो यहां पर कौन-कौन से प्रविधी का उपयोग किया है इन सब के बारे में आप क्या कर सकते हैं। उधारन प्रवीदी कहने के मतलब है कि आप उधारन तकनिक या एकजांपल टेक्निक का अपने प्रविक गयोग किया जैसे आपने क्या किया किया किसी आप где- debt atu zero प्रष्णोघ्र प्रविधी तो हमसी टोपिकोिक अपने प्रपीधी करोग्र इसकते हैं कीशन करते हैं तो प्रश्णोघ्रsis बच्चों से आप आंशाण लेना चाहते हैं तो प्रष्णोघ्ष्ण हों गईए 1 प्रविधी और याद कर लिगा एक बार अच्छे से पड़िस नेक्स गोचला है तेक्सोनामी से आप क्या समझते हैं मूलता जियो को जियो के जो वरगी करन को वरगी कि या- टेक्सोनामी या वरगी करन है काथ है किन्तु आज मैं यृण से घ्यान के विविद चैत्रों में प्रयोग में लाया जाताा जैसे मैं यहां पर बतायrh गया है कि वस्तूों वसिद्धांतों कभी वर्गी करन किया जाता है वर्गी की सब्द दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है वस्तु का वर्गी करन के लिए और वर्गी करन के अधारभू तत्वों के लिए तो आपने अपने विशाय में next question आपने अपने निवीशा में कौन से टैक्सोनामी का उपयोग किया है अगर मैं science का student हूं तो मैं bloom taxonomic use किया हूं और एक Harvard taxonomy या Harvard उपागम कहा जाता है उसका भी आप क्या कर सकते हैं प्रयोग कर सकते हैं एक अच्छा लेशन प्लान आप तयार कर सकते हैं ब्लूम टैक्सोनामी में क्या क्या समझते हैं इसके बारे में बता देता हूं कि बेंजामिन ब्लूम बीएज ब्लूम 1930-1999 एक मनोग्यानिक थे ब्लूम ने अपनी पुस्तक टैक्सोनामी आप टीचिंग आपजेक्टिव में ब्लूम का वर्गी करन 1956 ब्लूम टैक्सोनामी काफी प्रचलित है वर्तमान की सिक्षा ब्लूम के वर्गी करन पर ही संचालित ह जो तीन भागों में विभाजित है ब्लूम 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 ने क्या किया था जो सिक्षण के उद्यस्योग तो तीन भागों में बाटा था और हरबड जो है हरबड जो है हरबड के पंचप्रदी जो उपागम है उसके कोर्डिंग हम क्या करते हैं पार्ठ यूजन हम तैय में यह तिन डोमें दिये हैं पहला ग्यानात्मा कोगनेटिव डोमेंड दूसरा भावात्माग पक्ष एफेक्टिव डोमेंड और तीसरा क्रियात्माग पक्ष साइको मोटर डोमेंड और इसी को हम क्या करते हैं ग्यानात्माग पक्ष भावात्माग पक्ष क्रियात्माग प पता दो आपको ज्यानात्माक पक्ष जो है वो किस से संबंदित है भावात्माक पक्ष किस संबंदित है और क्रियात्माक पक्ष किस संबंदित है तो ज्यानात्माक पक्ष का जो सीधा संबंद होता है हमारे हैड से होता है हमारे मस्तिस्क से होता है भावात्माक पक्ष का ज किसी को देखते हैं रो रहा है तो हम मोथ की प्रावब्लम को समझते हैं यह अफेक्टिव डॉमेंड के इंतर क्रियात्माक पक्षा किसी भी कार्य को करना होगा तो हमारे हाथों क्या हो सकता वहां पर पड़ेगी तो यह हैं और आपको बता दूं कि जिन नई तालिम की जो प पुछा जासकता है कि हैं एक हैd है इस गहां फैफेड है और वह हैंड है ठीक है ब्लूं ठीक्समें के कुछ लाब बताये हैं हैँ अर यह वरगिकरणों के विद्धार्ती एक विषटी को अपने तरीके से शिकता और उसके समधानों पर अपनी सोच को कर सकते हैं यहां ध्यापक एक सहायक की तरह होती है और जो विचारों को समझने में केवल सहाता करती है इस तरह विद्यार्थी स्वतंत्र बन जाते हैं तो यह है ब्लूम कौन से विषय के लिए उदिक उपयोगी है विज्ञान विशा के लिए ज्यादा ही अधिक उपयोगी है हरवर्ट के प्रश्टुती करन तूलना तथा संबंध इस्थापित करना आनुप्रियोग पूर्णवित्ति प्रिप्रेशन जो एक फ़रबत नहीं कहा है कि सबसे पहले हम प्रिप्रेशन करें उसके बाद हम उसका क्या करें प्रस्तूती करन करें प्रजेंटेशन करें तुलना तथ संबंध इस्थापित करना comparison and association समानी करन उसके बाद हम क्या करें जनरलाइजेशन करें और अनुप्रियोग पूंड्रावित्ति application repetition तो यह पांचों पुजों पॉइंट है इन्होंने हरबट ने महत्पून बताया है इस पांचों पॉइंट को यह पांच प्रमुक चरन बताया है जिसके माद्यम से हम क्या करते हैं अपना एक पार्ट योजना तयार करते हैं हरबट के जो पंचप्रदी प्रनाली या उपागम विधी के जो गून दोस है वो क्या है तो हरबट का जो उपागम मनोग्यानिक सिद्धान्त पर अधारित है पहले यह गून हो गया इसमें विद द्यार्थी सक्री तो होता है लेकिन पूरी तरह सक्री नहीं होता है जब तक उनको कुछ करने के लिए या कुछ उनको दिखाने के लिए जैसे को तो होता है जब तक बच्चों में ऊदिपन परिवर्तन हो तब अच्छे तरीके से नहीं रहता है लेकिन उसे ज्ञाइदा यहां पर क्या कंध्यापक को महत्पुर्ण स्थान दिया जाता है इसके बारे हम देख लेते हैं कि सभी विशव सिक्षण में उपयोगी नहीं है जैसे विज्ञान विसाय के लिए इसमें विद्यार्थी कि आप एक्छा ध्यापक अधिक सक्री होता है तो यह दोस हो गया है उद्देश से आप क्या समझते हैं कौन-कौन से प्रकार बताया गया तो उद्देश से पूर निधारी साध्ध हैं जो किसी कारे का करते हैं हमको मार्ग दर्शन करते हैं उद्देश के ज्यान के अभाव में सिक्षक उसनाविक के समान है जिसे अपने लच्छे का पता नहीं होता है तथा एक समोढ़ में आप देखें जिटको क्हेंने वाला नहीं होता है बीना चपू करते हैं उनका कोई उद्देश से नहीं होता है ग्यान के अभाववं में सिक्षक कुस्णाविक के समान है अब इसके प्रकार के बारे में देख सबर रखते हैं समान नमाननकर विस बताएं साथ्मक के बारे में बहुत कर से ल experiments कहाँ थे लिए समानने उद्देश को पूरी तरह प्राप्त नहीं किया जा सकता क्योंकि यह ब्यापक होते हैं इनकी प्राप्ति जो है वो विद्याले राश्ट समाज को आधार बना कर की जाती है और इनके अभाव में यह प्राप्त नहीं किया जा सकता यह लच्ष विध्यार्थी के आदर्स होते हैं जिनको ध्यान में रखकर हैं विध्यार्थी अपनी सही मार्ग यह दीशा तक पहुंचता है और आपको बता दूँ कि जो विध्यान के बारे में जानकारी देना या बच्चों को विज्ञान के प्रती बच्चों में विज्ञान के प्रती रूची जागरित करना मतलब यह समानने जो उदेश होता है उसमें ब्यावहारगत परिवर्तन लाने के लिए क्या क्या जाता है समानने उदेश दिया जाता ठीक है उसमें या कहना यह कि जो समानने उद्देश होता है वच्चों में ब्यावहार परिवर्तन लाने में क्या है सहायक होता है ठीक है और विशिष्ट उद्देश के बारे में बात करें विशिष्ट उद्देश जो होता है वह माध्यम है जिनकी साहत्य से उद्देश्यों को प्राप्त किया जा पर, विद्यार्थियों की उपलब्दी जाती है, अब मैं आपको एक बात और clear कर दूं कि, स्पेसल अप्जेक्टिव होता है, वो वीशे वस्तु से क्या विशे वस्तु से क्या होता है? वीशे वस्तु पर अधारित होता है, और जो हमारा कहना चीए, जो समानने उद्देश है वो हमारे विहेवियर चेंजेस पर हाना वो उस पर आधारित हो चलिए नेक्स कोईशन देखते हैं इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजेगा लाइक ही करना है आपको कोई यहां पर पैसे खर्च नहीं करने है एक कमेंट कर दीजेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो और अधिक से अधिक लोगों तक सेयर करें ताकि यह नौलेज उन तक पहुंच पाए हमारा नेक्स्ट कोशन है प बच्चों के पूरो ग्यान का पता लगाने के लिए पूरो ग्यान को नए ग्यान से संबंद इस्थापित करना और सरल तरीकों से प्रक्रण निकालने के रिए प्रक्रण जो होता है क्या होता है तो प्रक्रण जैसे हम जिस टॉपिक के बारे में या जो हम जिस जैसे हम एक के लिए क्या करते हैं लैसन प्लान बनाते हैं और किस टॉपिक से रिलेटेड है उसके लिए हम प्रक्रन का प्रयोग करते हैं प्रिष्ट पोशन फीडवैक या प्रती पुष्टी क्या या किसे कहा जाता है तो जब कोई छात्र द्यापक अपनी सुक्ष्म पाथ योजना प् इंगित की जाती है ततहा उसे सुधारने की उपाई बताय है इसे प्रिष्ट पॉशन कहते हैं फीडवण कहते है फीडवेक आपने एक छात्र द्यापक हैं तो आपने क्यों आपकी टीचिंग स्कील कैसा है उसको के लिए आप क्या करेंगे आपने एक टॉपिक पढ़ाया टॉपिक पढ़ाने गया एक यूनिट पढ़ा लिया यूनिट पढ़ाने के बाद आपने क्या किया बच्चों से आपने जाना चाहा कि वहां से आपको पता चल जाएगा इसलिए कि आब या कह सकते हैं कि same elevation के लिए भी हम क्या करते हैं फिटवेग लेते हैं तो यह हम फिटवेग प्रिश्ट पौश्छन प्रति पुष्टी पार्ढ्रियों बनाते हैं अगर हम बीना पाठ योजना की किसी पाठ को बच्चो को पढ़ा empowered अच्छा का aún संचाला नक्षे से नहीं करा पाएंगे क्या पढ़ा है क्या छोड़े हम यह नहीं तर कर पाते अधर कच्छा का संचालन सुनयोजीत तरीके से कम समय में सार्थक चीज़ों को बताने के लिए हम पाठ योजना तयार करते हैं तो पाठ योजना इसलिए बनाया जाता है सुख्षम सिक्षन क्या है और एक सुख्षम सिक्षन चक्र इसके बारे में पूछा जाता है तो पहले तो देख लेते हैं सुख्षम सिक्षन का विकास एलन द्वारा 1963 में सिक्षन ब्याहरों सैक्षनी क्रयाओं के विकास के लिए किया सुख्षम सिक्षन का जो उदेश है वो चात्र ध्यापक को सुख्षम सिक्षन द्वारा सिक्षन कांसलों का प्रसिक्षन देना जो चात्र ध्यापक होते हैं यहना बीट के जो प्रसिक्षन आर्थी होते हैं खासकर सुख्षम सिक्षन उसी के लिए उपयोग में लाए जा करना आपको बता दूँ कि जो सुक्ष्मे सिख्षन जो है वो बहुत कम समय के लिए होता है ज़्यादा ज्यादा इसमें कम समय कम विद्यार्ति या कम प्रसिख्षनार्ति कप्छा के जो आकार हैं वह पांसे दस लोगों तक सीमित करना मलत बेर बीड़ बनाने वाली काम नही समय जो होते हैं समय सीमा वह पांस से दस मिनट में जो होता है इस में आपको बता हूं सुख्ष्म सिक्ष्मяс का पूछा जाता है तो शुक्ष्म फिडवैक लेन Wars प्लान तयारकर तो इस प्रकार से सुक्षम शिक्षन चक्र चलता है अगे हम बात करते हैं पाठ योजना कितने मिनट का होना चीए तो एक समाने पाठ योजना जो है 40-45 मिनट का होना चीए इससे ज्यादा का नहीं होना चीए सालान भाव क्या उद्देश होता है तो सालान भाव या स्कूल एक्सपिरियंस और इटनसीप छाते ध्यापक पढ़ाने का उनभाव करे व क्रिया कालवापों का अध्यान करना साले सिक्षन को समुदायवा आज-पास के परियोरन से जोड़ना और अपने विशा के अध्यापन का अनुभाव करना कराना स्कूल एक्सपिरियंस कितने दिनों का होता है तो होता है कि आपको पूछा जा सकता है कि कितने दिनों का होता है मूल्यांगान क्या होता है इसके बारे हम बात करें मुल्यों milk के चेंट सका प्रयों काफी प्रचलन में है मुल्यांगन के द kla scrut है कि बालक के वरतमान इंश्थिती क्या है और उसने किस सीमा तक किन Κिन ओदोस्ट्रों को प्राप्ट किया है मुल्यांकन के प्रकार की बात करें जैसे मुल्यांकन के बारे में हम बात करें तो और आपको आएगा एक मापन और एक है आकलन तो इसके बारे में भी आप पढ़ लीजेगा यहां पर मुल्यांकन की कुछ प्रकार बताया है जैसे निर्मानात्मक फॉर्मेटिव निदानात् समेटीव एंड सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन continuous and comprehensive evolution सीसी ही क्या होता है सीसी के अगर फूल फार्म के बारे में बात करें तो continuous and comprehensive evolution सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन सतत कर यह अर्थ है हमेशा चलते रहना एवं ब्यापक अर्थ जो है विस्तारित रूप से अर्थात ब्यापक रूप से हमेशा चलने वाली मुल्यांकन ही सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन कहलाते हैं स्वाम मुल्यांकन से आप क्या समझते हैं तो मुल्यांकन जो है स्वयम द्वारा स्वयम का मुल्यांकन या स्वयम स्वयम मुल्यांकन एक ऐसी विधी है जिन में वहां प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा कोई बैक्ति स्वयम का मुल्यांकन करता है छात्रत ध्यापक का मुल्यांकन कितने प्रकार से किया जा सकता है तो स्वा मुल्यांकन पहला एक हैना दूसरा दूसरे अध्यापक चातर अध्यापक द्वारा एक परियुक्षक द्वारा आगे बात करते हैं आगे बच्चों के मुल्यांकन के लिए उप्यूक्त प्रकार बताईए तो बच्चों के मुल्यांकन के लिए एक सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन बहुत महत्पूर है यह बहुत एक अच्छा मान सकते हैं इसको एक अच्छा प्रकार मान सकते हैं क्योंकि सतत एवं ब्यापक मुल्य मुल्यांकन देदारा ठीक है यह कुछन रीपीट हो गया है बच्चों के मुल्यांकन कहां और कैसे किया जा सकता है तो बच्चों का आद Васानी कि क्या होती हैसि समागरी होती है Teaching ॥ के नाम बताए है तो इंटरेक्टिव जो Digital board तो स्मार्ट बोर्ड प्रोजेक्टर हो सकती है स्माट इस आप क्लास से आप क्या समझते हैं स्मार्ट क्लास और डिजीटल क्लास को आसान वा समेश समझें तो हमारे सीखने की जो पद्धती है और हमारे अध्यान कक्षो को मज़ेदार आसान बनाता है स्मार्ट क्लास के द्वारा बच्चे बहुत ही असानी से चित्र और वीडियो के द्वारा बहुत कुछ नया सिख सकते हैं smart class ऐसे आपके जो class है आपके class को smart class बनाने के लिए कहा जाया तो सबसे पहले आपको वहाँ पे system की जौरत होगी है ना projector वगरा कि आ सकता होगी computer लगाना होगा project लगाना होगा या interactive board आप क्या कर सकते हैं वहाँ पे लगा सकते हैं जिसमें बच्चोς को क्या कर सके सिख्षा के कितनी दुरु प्रदागा है कि सिख्षा के तीन दुरु अध्यापग, छात्र और पार्ठिक्रम पार्ठिपुस्तक बाल केंद्री सिख्षा से आप क्या समझते हैं बच्चों की रूची प्रवित्ती छम्ता तथा इसतर को ध्यान में रखकर सिख्षा प्रदान बालक पाना केंद्रित सिख्छा से आप क्या समझते हैं अध्यापक केंद्रित करें कह де करके игры करने का 角 पर इंचे कि बच्चा सीख रहा है या नहीं से राइस पर ध्यान नहीं होता है देजा दॉट्धापक राते हैं पार्ठी पुस्तक के अंद्री सिक्षा से आप क्या समझते हैं तो पार्ठी पुस्तक के अंद्री सिक्षा का अतात परिया है कि अध्यापक जो है जो है बच्चों को सद्ध्यांतिक ज्यान प्रदान करते हैं एक अच्छे सिक्षक के गुन बताईए एक अच्छे सिक्षक को अपने विशाय का पूरे ग्याता होना चीए पूरे ग्यान होना चीए एक प्रभावसाली वक्ता होना चीए उच्चारन सुध्ध वा इसपष्ट होना चीए में पूर्ण रूप से पारंगत होना ही कॉंसल कहलाता है उधारन अगर किसी को कंप्यूटर से जुड़ी जानकारी है चला लेता है तो कहा जा सकता है कि उनके पास कंप्यूटर की स्किल है पाठ्थ सगामी क्रियाओं से आप क्या समझते हैं पाठ्थ सगामी क्रिया को कुरि ही मात तो है जितना की कच्छा में पढ़ाई जानी वाली विसावस्तो इन क्रियाओं कोई पाठे सागामी क्रियाएं कहा जाता है तो आप इसको ध्यान में रखिए अगी पाठे सागामी क्रियाओं को जैसे कराना घेल कूध सिल्प कला क्विस समानेगान प्रतीयोक्ता औरिगमी गायन वादन सामो ही क्या होता है तहल और गामी जब जो होता है का गज को मोर ने की एक कला है और गामी Khan वा बता सकते हैं 10 ग्राम में 10 ग्राम जो होता है साथ पिक्चर होते हैं 10 ग्राम में और साथ पिक्चर को काट कर हमें एक सार्थक चिसको सने प्रश्णों के प्रकार को लिखे तो प्रश्णों के प्रकार में प्रश्णावना प्रश्ण पहला दूसरा विकास आत्मक प्रश्ण दीसरा समस्या जाता है तो इंट्रोजक्शन जो कोशन है वो बच्चों को पूरो ग्यान को नए ग्यान से जोड़ने के लिए पहला दूसरा जो है मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि बच्चों को जो बच्चों के जो पूरो ग्यान है वो नए ग्यान से जोड़कर संबंध स्था प्रस उनका नॉलेज चेक करने के लिए प्रस्तावना प्रश्न किया जाता है और प्रस्तावना प्रश्न जो है हमें प्रक्रन तक पहुंचने में क्या करता है मदद करता है विकासात्मक प्रश्न विकासात्मक प्रश्न के लिए मैं उपको उधारन देता हूं कभी कहीं आपने क्य अभी देख रहे हैं कोई भी सिरियल आपने देख रहे है एक मूवी देख रहे हैं तो कहीं इं casino हो जाता है या कहीं है को इसमेंस वेड़ा आजाते हैं तो वहां पे आपको पूछा जाता है कि आप आगे क्या होगा या हमको एक जानने की एक द्रीड इच्छा होते हैं विकाशात्मक प्रशन इसी ले किया जाता कि आगे क्या होगा है ना यह पार्ट को गती प्रदान करने पार्ट को आगे बढ़ाने के लिए विकाशात्मक प्रशन या development question किया जाता है एक यहां पर छूड़ गया है brain storming question जो है brain storming question जो है बच्चे को सोचने समझने के लिए या मनीं करने के लिए यहां स्मस्यात्मक प्रशन समस्यात्मक प्रशन में क्या होता है कि इसले कि बच्चे को उस समस्या का सम ambassador कि खुद निकाले ठीक, बोध प्रशन, understanding question, तो इसमें किसी paragraph को पढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, बच्चे ने कितना समझा है, या बच्चे ध्या, आपके पढ़ाने को ध्यान दे रहा है कि नहीं दे रहा है, कहीं बच्चे जो हता है, पीछे बैट के सरारत करते रहते हैं, तो इसलिए क्या करते हैं, उसका knowledge check करने के लिए वहां पर बोध प्रशन करते हैं, तुल्नात्मक प्रशन, तुल्नात्मक प्रशन, comparison करने के लिए, कि दो चीज़े वहां पर बताया गया, है ना, और दोनों चीज़े में, comparison के लिए, तुल्नात्मक प्रशन, जो question है, वो किया जाता है, पु आज का जो हमारा प्रक्रन था आज के प्रक्रन उस पर हम क्या करते हैं पुन्रावित्ति कर पुन्रा उसका हम पुन्रावित्ति प्रश्ण हम तयार करके क्या करते हैं बच्चों को देते हैं विचारात्मक प्रश्ण विचारात्मक प्रश्ण जो होता है वो बच्चों को विचार करने वाला होता है वहां पर थोड़ा समस्ता है विचार करता है मनन चिंतन करता है तो विचारात्मक प्रस्ण उसी के लिए किया जाता है यहां पर भी हम कह सकते हैं कि बच्चों को कोई भी चीजें हमने टास्क दे दिये या कोई प्रोजेक्ट हमने ने दे दिये तो वहां पर क्या करता है बच्चा सोचता है समस्ता है समस्ता है विचार करता है तो यह विचार आत्मक प्रश्न है कि सिक्षण सुत्र टीचिंग मैक्सिम से आप क्या समझते हैं टीचिंग मैक्सिम जो होता है सक्षण उत्र करpe enough उता है बहुत अधिक Prakrya में और प्रभावसाली गारे के लिए कीद आता जैसे यहां पे कुछ प्रमुक जो सिक्ष्छन सुत्र है उसका उसके बारे में बताया गया जैसे ज्ञाद से अग्याद from known to unknown ज्याद भी है कि बच्चे जिस चीजों के बारे में जानता है उसी से हम अग्याद चीजों के और आगे बढ़ते हैं सरल से कठीन, from simple to easy, simple to complex, ठीके, तो सरल से कठीन कहने का मतलब यह है, कि आप बच्चों को कैसे पढ़ाएं, यह तो जो बच्चा known है, उचको unknown की और आगे बढ़ें, इस simple से हम क्या करें, complex, थोड़ा कठीन की और हम क्या बढ़ें, है ना, पैने सरल चीजों को बता हैं, कठीन को उसके बाद हम बता है, प्रतेक्ष से परयोक्ष, मतलब प्रतेक्ष से अप्रतेक्षी की और, direct to undirect, है ना, सरल से जटील की और, हम बच्चे को क्या करें, सरल सरल चीजों को पहले कराएं, मतलब ऐसा नहीं है, कि हम first multiplication का जो सवाल है, वो हम बताना चालू कर दें, ऐसा न करा, जैसे science के subject में होता है, विसेश से समानने के और, विसेश से समानने जैसे हम particular to journal, हम किसी चीज को, किसी विसेश्ट चीजों के बारे में पहले अद्धन करा, उसके बाद उसी को generalization करे, समानी करन करे, अनुभाव से तरक, from learning to logical, experience के according हम एक तार्किक या logical चीजों की और आगे बढ़े, पूर से अपूर, from world to part, मलब पूरे जो चीज है, उसको पहले जैसे हम maths के subject में हम बात करें, fraction के लिए, भिन्न के लिए, तो वहाँ पे पूरे को पहले बताए, उसके बाद उसके पार्ट को बताए, इस प्रकार से, पूर से अपूर, analysis to synthesis, और synthesis to analysis, यह दो एक दूसरी को opposite चलता है, तो पहले हम क्या करें, छोटी-छोटी चीजों को क्या करें, किसी बड़ी वाली चीज को हम छोटी-छोटी तुकडों में लेकर चले, और उसके बाद sensation जो होता है, छोटी-छोटी तुकडों को हम एक साथ करके देखें, तो यह visualization से sensation और sensation से visualization, शम शम में करते हैं, मूर्थ से से मूर्थ, from factual to imaginary जैसे हम बात करें, गॉले की बात करें, तो गॉले से ही हम क्या करते हैं? उसको imagine करने के बोलते हैं कि जो पिथवी का अकार है, रहना सौरूप है वो कैसा है, गौल है, तो हमने गौले को अगरा के लिए, वाथ कर ले तो यह सा से संबंदित वह सरूप है जो कख्षा के अंताक्रिया में उन विशिष्ट परिस्तियों को उत्पन करता है जो सैक्षिक उद्ध्यों को प्राप्ट करने में सहेक है और चात्रों को सीखने में सुगमता प्रदान करते हैं कुछ सीख्षण काॉंसल जैसे प्रस्तावना कांसल प्रस्तासन कांसल नुफ को और में तो करने केव एक गला होती है है ना जब तक हम क्या नहीं करें मौका ना दे जब तक आपर्चुनिटी ना मिले तक तो यह सब चीजें हमसे हो नहीं पाती है दृष्टान कॉंसल या उधारन कॉंसल जैसे हम क्या करते हैं प्रस्टन करने की भी स्कील होती है और प्रस्तावना कॉंसल प्रस्तावना कॉंसल किसी चीज को हम बताये कैसे वो भी एक स्कील के तहत होता है द्रिश्टान्स कॉंसल या उधारन कॉंसल तो हम किसी टॉपिक को बता रहे हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं तो यहीं द्रिश्टान्स कॉंसल के अंतरगता किस प्रकार से हम एजी वे में हम क्या करें उसको समझा मतलब एक डाइग्राम को हम कैसे बताएं लिखावट रहा हो गया कि हम कैसे लिखें यह स्यामपट कॉंसल के अंतरगत आता है कोचपुन प्रस्ण कॉंसल दीपन परिवर्तन को दीपन कहने का मतलब है कि हम बच्चों को अपने हाव भाव के माध्यम से क्या करें समझाए या ब्योहार में परिवर्तन इसी को देखकर क्या करता है बच्चा सीखता है अपने ब्योहार में परिवर्तन लाता है जब तक हम बीना अधिपन परिवर्तन के हम क्या करते हैं अध्यापन कारें संपन कराते हैं तो वहां पर बच्चा क्या हो जाता है निस्क्री हो जाता है तो इसलिए हमको अपने हाव भाव को प्रकट करते हुए क्या करना चाहिए अध्यापन कारे संपन कराने चाहिए पुनर बनन कॉंसल पुनर बनन कॉंसल जो था reinforcement जो है दो टाइप के है एक positive एक negative तो जब भी क्या करते हैं बच्चे जब हम क्या करते हैं question का आंसर बच्चे positive में देते हैं तो हम हमें उनका क्या करना चाहिए पुनर बनन करना चाहिए सावा स्वेरी गोड बहुत अच्छा है ना तुम कर सकते हो इस प्रकार के हम क्या करें पुनर बनन दे तो बच्चे क्या होते हैं उस साहित होते हैं और बच्चे को कभी नाकारात्म पुनरबलन नहीं देना चाहिए एकक्ष कॉंशल हम और कोई भी कंतेंट है वीजएवस्तु है उसको हम कैसे ब्याख्वया करेंड हमको क्या करना चाहिए कलए कल flop ताफ चली कहने के अंत्ब बच्छों को कैसे ब्यवस्तित की टरीके से बठाएं है नहीं तो ये कच्छा प्रबन और रदल्शन काउंसем सर तो प्रदरशन कंझल जो है डेमोस्ट्रेसन कांसल कि कि किसी भी ज़िए काल नहीं आपने पहले बच्छों को दिखा दिये और जहांप को दिखाना है वहां पर बच्चों को नहें दिखाए ईक如果 संभाते से संबंदीत मैंने डाला और डालएडी डाला हुआ हैं तो आप एक नई तालीम का प्रmost nationwide यजना का था यूपीजा ढ लूए तो आप वहां से इसको देख सकते हैं इसको देख si सिक्षन कराने के लिए तो दो लोग जाते हैं अगर सिक्षन के वक्त दो बैक्ति एक ही कख्षा में जाए तो दूसरे बैक्ति को क्या कारिया होता है और लोकन करना सिक्षन सायक समागरी के लाब था सिक्षन सायक समागरी का प्रियोग सिक्षण के समय क्यों करना चाहिए सिक्षण सायक समागरी सिक्षण में अत्यनत ही प्रभावसाली होते हैं पार्ट को सरलता पूर्वक समझाने में क्या करते हैं यह मददकार होते हैं मौडल क्या है मोडल किसी वस्तु का प्रति रूप होता है मौडल हम दो तरीके से बता सकते हैं पहला working model दूसरा static या standing model इन में working model ज्यादा प्रभाई होता है working model कहने का तात पर यह किसी कारिये को होते विए दिखा सकते हैं इस प्रकार से आपको मेरे वीडियो कैसा लगा आप कमेंड कर जरूर बताईएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सेर कीजिएगा मेरे दूसरे वीडियो मैं जल्द ही अपलोड करूंगा